है जा सकते या अगर तुम बगवान के दूर पर तो कोई भी जा या भगवानिके दौर परका रहे के आप जाओगे नहीं जा सकता कि यहीं तो नफरत यह बोना चाहते हैं यह अपना चाहते हैं कि हमारा एक अधिकार रहे अगर हम कहें तो जनता खड़ी हो हम कहें तो जनता बैठे हम कहें तो जनता बोले हम कहें तो जनता चुप रहे गुलाम बनाना चाहते हैं देश को ऐसे कैसे हो जाएगा कि टिकेट जिने वेसी को भी जएंट बताया अच्छा ग्यान मताया पो जब कि अदर आगया कि अकर मैं यूपी जितता हूं तो वही लोग मुझे फिर अपा जान बोलेंगे देखिये कौन बोलेगा वही बोल रहां कि अकर मैं जीत गया अपा-जान-एवह बोलेंगे अमने क हमानय करें सरकार किसंखिर कि पूंधी कारिये उनको करने जंत तो ठगी बैठी है कि 15 absent 4 साल हो गई कि इस और साथ साल हो गई उसे जंत का कोई काम नहीं किया कि संधत ठगी PayPal लाफ़ी तो दो माहिने से जो नालायकों कभी महानालायक निकली ये सरकारें तो क्या करें जनता तो ठगी गई टिकेट जी जब टिकेट परिवारपुरा जब घंटा बांध रहा था मंदिर में क्या होनी कि लोगा तो उन्होंने कोला कि पश्मी यूपी से संखनाद हो चुका है बीजेपी के खिलाफ अब कि बीजेपी के घंटा बजा रहा है कि पीजेपी का तो ऐसा घंटा बजेगा इस मार कि के बेदोजार 22 होगा मैं प्ल Hill 2008 मेंचा महिना होगा और योगी जी अपने मत्वें घंटा बजाता होगा ये बाज लिख लो ये जंटाका लिखcaster चूकी हम झेए जंटा लिक्छी है जब पर पर चुना होगा उसका सेंटर पॉइंट जो चारो तरफ राजनीती घूमेगी वह मुझपनेगर जगा होगी देखिए पस्चिम से राजनीती चलती है पहला फेस होगा तो यहीं से सुरू होगा और जब फर्स्ट इंप्रेशन इस लाश्ट इंप्रेशन अज पहली तो वह होगा और वह मुझे इदर से चलेगा पस्चिम से और जब यहां से संकनाध होता है वह पूरे उत्तर परदेश की तरफ चलता है पूरव की तरफ और जिस टेम यहां से किसानों का मजदूरों का रेडी पट्री वालों का छोटे ब्यापारियों का युवाओं का बे साप करता चला जाएगा मही तक योगी जी ने बोला है कि यूपी में अगर कोई बाहर से आता है किसी अंदर राजियों से आता है उसको विकास की याद आती है उसको तरक्की कि अगर तरक्की अंदर मन में होता कि तरक्की देखनी है विकास देखना है तो यूपी को याद करता है यूपी में यूपी में विकास उसको चारों तरफ दिखाई देता है अगर महिलाओं के साद बेटी यो पहन बेटी के चाद कोई दुरविहर करेगा या करता है उसका हाल वही होगा जो दुरियोदन का वुच दुशासन का हुआ था तो बताइए लखेंपूर खीरी म बेटी का चीर हरन हुआ अगर दुर्योदन और दुशाशन के बात करते हो तो वहां पर सारे महर्ती बैटे थे सभाम है जब दुरोप्ति का चीर हरन हुआ था खोछ फूर सब मोन बैठे थे अब अब लखेंपुर्खीरी में चीर हरन हुआ है और साथ अगर ये उस बेटी का चीर हरण पर नहीं बोले बताइए योगी बोला, मोधी बोला, कोई मंत्री बोला और किसके थे वो जैसे वो दुसासन द्रतराष्ट के थे, विपुत्र उसका चीर हरण करने वाले बीजेपी के थे बताइए कोई बोला, तो वो ही हाल होगा विजेपी का जो महाबारत में दुसासन का हुआ था क्यों? कि सारा कुनबा खतम हो चुका था ऐसे इनका राजपाट गया था ऐसे इनका भी जागा जिस तरह पुत्र महों में दुसासन ने पांडो को पांच गाओ नहीं सुई की नोक के बराबर भी जमीन नहीं दी थी उसी तरह ये बीजेपी के मोदी किसानों के काले कानून वापस नहीं कर रहा है MSP पर गारंटी का कानून नहीं दे रहा है तो ये भी एक महाबारत है जिस तरह उनका नास हुआ था उस तरह इनका भी नास होगा लोग रामायर तो था ही था अब महाबारत भी आ गया बीच में देखिए आप बैठे कहा हो ये हसनापुर का वो छेत्र है जहां से महाबारत सुरू हुई थी और गई कहा थी लड़ाई हुई कहा थी कुरू छेत्र हर्याने में और हर्याने में लड़ाई सुरू है तो महाबारत तो चल रहा है कब इनका सत्यानास होगा वो देखना बस यूपी के आप भी हैं आपको तो यूपी में विकास तरक्की और समरद्धी खुसाली दिखाई देता होगा भाई आप भी तो यूपी में बैठे हो अगर हमारी खुसाली होती हमारी समरद्धी होती हम खुस होते तो दस महिनों से सडकों पे होते यह तो किसान अंदुरन होगे इनके राज से पहले 400 का सिलंडर था आज यह आ गए तो 900 पार कर चुका है कि इनके राज में 40 रुपे आज सो के करीब पहुंच गया है इनके राज से पहले 60 रुपे पेट्रोल था ऐज 112 चोदाइप पहुंच चुका है इनके राज से पहले नहीं वह Shar Within द Deb तुव पोइंट वहर्षा और इनके राज से पहले हमें 50 किलो का खाद गट्टा मिलता था इनके राज में आके चोरी हो गई 5 किलो कम हो गया 45 किलो क रहे गया पहरें इन सभी चीजों के साथ जो समय बदलता है थोड़ा टाइम आगे गाया है तो लोगों की कमाई का जरिया बढ़ा है इनका मारी है सोर्स आ रहे है लोग के पास पैसा आ रहा है सुन लेजिए देखिए इन से पहले जो भी मुक्यमंत्री रहे मायावती रही असी रुप तो साप मैं किसी पर वो ब्लेम नहीं है मैं एक चीज पूछना चाहता हूँ देश के अंदर महगाई बढ़ती है तो महगाई बढ़ते सिर्फ सरकारी करमचारी गरमचारी को मिलते है क्या उनिको महगाई को गरीब को किसान को ब्यापारी को क्या इनको महंगाई नहीं लगती तो इनका कैसे बढ़े अगर आप सरकारी करमचारी वह आपको एक लाग रुपे तनका मिलती है आपका गुजारा नहीं होता और भारत का किसान आज खोल के बता रहा हूं भारत के किसान की आए 27 रुपे परड़े है डेली 27 रुपे की इंकम है बताइए मन्रेगा का मजदूर से सवा 200-500 रुपे है कहीं सवा 300 भी है तो बताइए 27 रुपे में एक व्यक्ति कैसे गुजारा कर लेगा और अगर मैं 27 रुपे में गुजारा कर सकता हूं तो फिर देश का परदान मंत्री इतनी तनक क्यों लेता है मुख्य मंत्री क्यों लेता है विदायक सांसत क्यों लेते हैं जब उनको हर चीज फिरी मिलती है रहना पिरी खाना पिरी आना पिरी जाना पिरी नोकर पिरी बिजली फिरी हर्च हवाई जाज पिरी रेल पिरी बस पिरी कार पिरी बीजल पिरी पेट्रोल पि झाल झाल